हेलो डियर स्टुडेंट, मैं रिपुशर अप्षूदन चोबे आपकी अपने चैनल, अध्थी की पाड़ साला पर आप सभी का स्वागत करता हूं आज हम क्लास एट के जियोग्राफी में जो नेचरल रिशोर्स हैं, लेंड, स्वायल, वाटर, जो नेचरल वेजिटीशन, वाइल डाइफ पर चर्चाएं करेंगे, तो एक एक चीजों पर हम आपको थोड़ी थोड़ी डिसकुसन बताएंगे, कि लेंड जो की एक नेचरल र वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करिए, वीडियो अच्छा ना लगे तो डिसलाइक करिए, तो चलिए, सुरू करते हैं, लैंड, लैंड क्या है, लिथोस्पियर पहले समझ लेते हैं, कि हम जिस भूम पर या जहां रहते हैं, उसे लिथोस्पियर कहते हैं, ठीक ह और land उसी lithosphere का एक भाग है तो आप जानते हैं कि लगबग 29% जो है उपरतिबी पर जमीन पाई जाती है लेंड पाई जाती है और अलग-अलग areas में total area में अलग-अलग जो हिस्से हैं उसमें कुछ पर platos, कुछ पर mountain, कुछ पर plain area पाया जाता है जो population distribution है लेंड पर वो uneven है मतलब जनसंख्या जो है वह इस पृत्वी पर असमान रूप से पाई जाती है उसका सबसे बड़ा कारण है लेंड की suitability और climatic condition अगर tropology की बात करें कि mountain area में, low laying area में और जहां पर water है, desert है, forest है यहां पर जनसंख्या कम पाई जाती है क्योंकि वह area जनसंख्या के रहने के लायक नहीं होता है suitable नहीं होता है, क्योंकि वहाँ agriculture नहीं हो सकती है मनुष्य जो है वहाँ रह नहीं सकता proper water की सुबिधा नहीं मिलती है तो population वहीं ज़्यादा पाई जाती है जहां पर land समतल होती है बराबर होती है अब आते हैं बात करते हैं uses of land यानि जमीन का उप्योग तो जमीन का उप्योग आप कैसे कर सकते हैं जो जमीन का उप्योग है वो आप अलग-अलग तरीकों से कर सकते हैं कैसे to doing agriculture खेती करके आप कर सकते हैं fresh tree उस पे जंगल लगा के कर सकते हैं mining उसकी खुदाई कर सकते हैं building बना सकते हैं उस पे road बना सकते हैं industry लगा सकते हैं यानि इस जमीन का उप्योग आप जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं वो depend करता है आपके sense पर इन term को हम land use के नाम से जानते हैं जिस भी तरीकों से आप जमीन का उपयोग करते हैं, उसे term of land use कहते हैं, अगर हम अलग-अलग तरीकों की बात करें, तो land use का जो pattern है, वो physical factor पर निर्भर करता है, उसके भौतिक सोरूप पर निर्भर करता है, कि महाँ पर ट्रोपोग्राफि कैसी है, स्वायल कैसी है, मिट्टी कैसी है, क्लाइमिट कैसी है, वहाँ पर कौन से मिनरल पाया जाते हैं, वहाँ पर water availability क्या है, ये सब चीजें जमीन के यूज में बहुत ही महत्वपूर होती हैं, उसके साथ साथ population भी और technology भी land use pattern को प्रभावित करती है land जमीन का जो प्रियोग है, वह दो तरीकों से होता है, private और community land यानि private land और community यानि सामुदाइक land private land पर एक individual उसका प्रियोग करता है, जबकि community land पर पूरा समुदाय उस जमीन का प्रियोग करता है private land में agricultural land को सामिल किया जाता है, जबकि community land में जो pasture हैं, जो forest हैं, जो nuts हैं, जो medical herbs हैं, इसे हम community land या common property resource के नाम से भी जानते हैं यह सभी के लिए होता है, जिसे जंगल है, किसी area में जंगल है तो उस पे किसी एक काधिकार नहीं होता, सबका होता है क्योंकि वो public property होती है land की quality के आधार पर अलग-अलग तरीकों से उसकी उसका प्रियोग करता है, कहीं जमीन बहुत ही fertile है, कहीं जमीन बैरन है, पंजर है, तो उसकी quality के आधार पर भी जो use है उसका वो प्रभावित होता है, जिसे रूलर एरिया में या किल्चर जहां होती है, वो जमीन बहुत ही अच्छी होती है, अर्बन एरिया में ज्यादा तर जो है, बैरन लेंड या पास्चर लेंड का यूज कामर्सियल एरिया में या कंस्ट्रक्शन एरिया में किया जाता है, या जो है, लेंड डिगार्डेशन का भी एक कारण है, कि जैसे लेंड स्लाइडिंग, स्वायल इरोजन, डेजर्फिकेशन, इसका सबसे ज़्यादा इसका सबसे जाता है, जैसे आप रोड पे चलते हैं, बहुत धूल मिट्टी उड़ती है, तो धूल क्या है, वह जमीन का छरण है, बारिश होती है, तो मिट्टी एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर चली जाती है, वह लेंड डिगार्डेशन का एक कारण है, तो ये सारी मैप्स हैं, इससे आपको समझ में आएगा कि लैंड डिगार्डेशन का क्या कारण है, इन सब चीजों को आप समझने का प्रयास करिएगा, नेक्स्ट वीडियो में आपको हम लैंड कंसर्वेशन के बारे में बताएंगे, कि हाव टू वी कंसर्व लैंड, तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में जमीन या लैंड रिशोर्स के बारे में, यूज अफ लैंड के बारे में मैंने बताया, कि जमीन क्या है, उसका किस तरीके से हम प्रयोग करते हैं, कितने प्रकार की होती है, ओनर्शिप के आधार पर जमीन दो प्रकार की होती है, प पढ़िये लिखिये अपने समय का उपयोग करिये और जादा से जादा समय अपने सार्थक प्रियोग में लगाए क्योंकि समय अगर आप बर्बात करेंगे तो समय एक दिन समय आपको बर्बात कर देगा तो समय का प्रियोग सार्थक चीजों में लगाए अगले वीडियो में आपको हम वेधरिंग और कंजर्विशन आफ लैंड के बारे में बताएंगे